जो लोग आज मुझे calls पर calls कर रहे हैं और messages पर messages कर रहे हैं मैं आज उनसे माज़ित खाऊं कि मैं उनको respond नहीं कर सका लेकिन मैं उनके जज़वात जो है वो समझ चुका हूँ लेकिन जो मेरे जज़वात हैं वो मैं इस वीडियो के जरीए आप तक पहुचाने की कोशिश करूँगा और आपको बताने की कोशिश करूँगा किस वज़ा से पाकिस्तान ये मैच नहीं जीत पाए लेकिन अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बाई के चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकर क्रिकर से रिलेटेज जो भी न्यूज है वो आप तक पहुंच सकते USA की टीम से आप हारते हैं और दो राते हैं येकीन करें नीद नहीं आती यही सोचने में रात गुजर जाती थी कि काश हारिस रौफ एंड पे फुल टास न करता काश वो पंतरा राज़ डिफेंड कर लेता काश बाबर आजम फिल्डर पीछे लेके जाता काश हारिस रौफ फुल टास न करता काश अगर सूपर अफर हो गया था तो मुहम्मद आम पिर जो है वो आठ दस कोर खाता और काश हमारे फिल्डर इस मैच को फिनिश कर पाते यहां जो फखर जमान है वो स्ट्राइक में जाते और शायद वो जो है वो तीन चक्के लगा आगे पाकिसान को जिदा देते यह अजाब और यह कर्ब अभी कम नहीं हो था कि जो पाकिस पाकिस्तानी कौम के साथ की है क्रिकट फैंस के साथ की है उसको मैं किस तरह ट्रांसलेट करूँ मुझे समझ नहीं आ रही है यह हम स्पीचलेस लेकिन आपको दो से तीन पॉइंट बताऊंगा जहां पे पाकिस्तान यह मैच हार्ट है सबसे पहले बात बॉलिंग की है बॉ three performance ते momentum पाकिस्तान की दरफ था start भी अच्छा होता है पाकिस्तान खेलता भी अच्छा है run a ball जो है required होता है end पे क्या होता है 40 score चाहिए run a ball आपका जो set better है जो रिजवान है वो क्रीस पे मुझूद है तीन आपके out होते हैं बुम्रा के दो आवर पहले हो चुकी होते है बुम्रा second smell पे आते है और मुहम्मद रिजवान जो shot पहली गेंद पे बुम्रा की पे खेलते है वो मुझे समझ नहीं आई वो क्या shot ती कि जब आपको पते हैं कि आपको run a ball 40 score चाहिए और आप वो better है कि जिसकी wicket बहुत important है आपको wicket पे खड़ा रहना आपका बहुत जरूरी है और आप एक फजूल shot केल तो यह लिए बुम्रा जो है वो wicket सेलिबरेट नहीं करता लेकिन जिस तरह उसने इस wicket को सेलिबरेट किया उससे बता चलता था कि उनकी body language क्या थी और फिर जो momentum shift होता है इंडिया की तरफ पाकिस्तान उस momentum को gain करने में नकाम रहता है उसके बाद पाकिस्तान की जो है वो टांगें काम पजाती है कोई भी better जो है वो game को read नहीं कर पाता यह miss calculation करते है फिर इतने सतू भी के आता है यह जो इमाद वसीम है मुझे नहीं पता यह क्यों से इसने दनिये की लसी पी होती है यह इसने सतू भी है कि इतना ठंडा बंदा कि जब भाई आपको पता है कि 5 विक्ने आपके हाथ में है और आपने accelerate करना है आप single पर single ले रहे हैं आप single को double में भी convert करने की कोशिश भी नहीं कर रहे है तो यहां पर पाकिस्तान मैच आरता है intent word तो आप बड़ा सुनते हैं चोके से के intent नहीं होते intent body language को कहते हैं कि किस body language के साथ आप game को approach कर रहे हैं अगली team जो है वो आपको किस तरह पर counter करेगी जब आप lay single रहे हैं आप दोड़ी नहीं रहे तो filter को पता है आप सिंगल ही लेनी है तो मैं अराम से पकड़ता हूँ जब उसको आप इन हरी नहीं करेंगे तो वो तो अराम से गेंद पकड़ेगा वो fumble होगा भी नहीं तो आपकी single सिंगल ही रहेगी फिर जब इमाद वसीम आता है पता नहीं कौन से सतू भी के आता है मुझे तो समझ नहीं आते है इतना धंडा बंदा कि भाई उसको game awareness का नहीं पता उसको game reading नहीं आ रही कि भाई मैंने अगर 6 गेंदों पर 6 single नहीं तो मैं तो बड़ा दूर चला जाओंगा मैं इसे और मैंने जब accelerate करने है तो मैं एक अच्छे time पे उसको accelerate भी करूँ लेकिन single को single ले रहा है single को double में convert करने की कोशिज नहीं कर रहा जो लोग intent intent को ये समझते हैं कि भाई सिरफ चोके चके हैं उसके उपर तो आप pressure create करने की कोशिज नहीं कर रहा है जो fumble होने के chances हैं वो भी नहीं होगे वो तो खुश है कि भाई अवर में 3 या 4 single लग रही है pressure create हो रहा है तो ये गलती की है पाकिस्तान ने कि इमाद वसीम ने कितनी गिन्दे consume की है और कितने runs बनाएं और end पे चोका चका जब लगाने के कोशिच की तब आउट हो जाता है फिर मुझे ये बताएं कि कौन सी at sea batting line-up है जिसकी 5 victor मुझूद हों जिसके 2 main finisher क्रीज में मुझूद हो 30-3 अवरों में 30 score ना कर सके और फिर वो इतना aggressive भी नहीं हुए आप ने देखा कि सिराज के अवर में hit करने की उन्होंने कोशिच नहीं की बुम्रा ने बाई जो आपके main finisher को आवर कर दी है आप बड़े सारा साल बुम्रा शहीन बुम्रा शहीन करते हैं यह कुछ भी नहीं है शहीन बुम्रा आपने बुम्रा ने आपको बता दी है किस तरह जो है वो एंड वाले अवर होते हैं तीन जो है वो रंस में उसने अवर निकाल ला और आपका main finisher वो आउट की है अब बात करते हैं finisher की जो हमारा टीम में finisher है उसने कब match finish करना है नो गिंदों पर पांस score जब तीन अवरों में 30 score चाहिए यकीन करें किसी गली के बचे को भी खड़ा कर देना तो वो भी छे गिंदों पर छे सिंगले तो लेगा और मुझे भी आप लेके जाएंगा मैं आपको चैलेंज करता हूं कि मैं बुम्रा की छे गिंदों पर छे सि तेनू चाचा न चाहीं किनू में तो और का मैच में और सबसे मैयम रॉंगा मैंबर पाकिस्तानी इपेरों चाचे और आपे आपसे शाड नहीं लग रही और खुदा का खौफ करो आउट ओ吧 यकीन करें मैं आपको किसम उठा के कहता हूं कि ये इस चाचे की जगा अगर आप नसीम शा को बहिते ना तो शायद आप मैच जीज सकते थे यह चो डो चो के एंडवलें उवर में लगाए हैं यह पहले लगायई होते ना तो आप मैच जी जाते हैं लेकिन इस चाचे से ंइन टच नहीं हो सकी फिरी-इंट पर चयले आपका दी है इससे तो भाई हमने डिमांड ही नहीं किया था 50 रान्स कोर करें इसको तो यह का था कि 20 या 15 रान्स बना दे जहां पर एक चोका या च्छका लगा के पाकिस्तान वो मैच जी सकता था और मैंने वी लॉग भी किया था मैंने का था कि इसको वाशनूं भी वो दें जिसमे डेविड मिलर की वो इनिंग ओ इसको हाइलाइट्स लगा के दें और इसको कहें कि आपने सारा दिन यह देखना है और जिस तरह की क्रिकट खेल लिया है यकीन करें मेरा दिल करता है इसको अभी पाकिस्तान बेचें पूरी लाइफ के लिए इसके क्रिकट खेलने के लिए पबंदी लगाए और अगर यह क्रिकट देखे भी गली में बाहिर निकले बचे खेल रहे हो और यह उसको देखे तो इसको फिर भी दो चार चितर मारने का आड़र दिया जाए इसमें इतनी सक्ती की जाए इसका यह बंता ही नहीं है कि इसका क्रिकट के साथ कोई वास्ता I don't know this Ivan OC fan was फिनिशियर का काम है फाम है पड़ा है कि यह क्रिकर्ड कहली है सारी अप में और बाबे कायद के साथ क्रिकर खेलते रही हो इतनी तुम्हारी उमर और आज भी कहते हो मुझे बच्चा बच्चा को मैं तो यंग स्टर हूं मुझे चा चाचा क्यं पहती है नेशन ऐ तुम्हें चाचा कहती है अब तुम टीम में नजर आना गई यकीन करतुम पाकिस्तान में नजर आगे ना किसी को तो फिर देखना फिर वो जो स्नैप चैट पर जुबाने बाई निकाल निकाल के स्टेटस लगाते हो ना इधर लगा ना लोगों ने पकड़ के ना उससे बां झाल झाल